हेलो फ्रेंज माइनिम इसे मजेन आज हम बात करेंगे इसी कमपनी के बारे में जो 77 रुपिस का डिविडन दे रही है और इसका एक्स डेट है 18 अगर किसी के पास स्टॉक है तो ये उनको मिल सकते हैं और कमपनी अगर आप चार्ट देखेंगे तो 2016 के बाद काफी अच्छा ग्रोथ किया है कमपनी ने 2013 में लगबग ये 1500 के करीब चलता था और आज की तारिक में अगर देखेंगे तो लगबग डबल से भी ज्यादा इसका रेट है और ये कमपनी है VST Industries Limited 3345 का इसका 52 वीक ये अभी चल रहा है इसका 52 वीक लो देखेंगे तो 2470 का है और 3555 का इसका 52 32 वीक हाई है देखा जाए तो ये छोटी कमपनी है स्मॉल कैप की कमपनी है लेकिन इसके फाइनेंशल अच्छे आ रहे हैं और स्टॉक भी काफी अच्छा ग्रोग किया है लेकिन शेरोल्डिंग पैटन देखेंगे तो 32 33 पसंड की है बाकी मिचल फंड फॉरन पॉर्टफ इन्वेस्टर और मिचल फंड के पास है तो सेफ है वहां पर भी इसका अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो 5190 का मार्केट कैप है 10 रुपे का फेस वैल्यू है 775 पसंड का ये डिविडन दे रही है जो की फेस वैल्यू के उपर है और ये बनता है 77.50 और 18 एक्स है तो आपको देखना है इस टॉक के बारे में अगर किसी ने ले रखा है तो उसको इसली अच्छा घासा डिविडन मिल रहा है इसके अगर आप फाइनेंशल की बात करेंगे तो फाइनेंशल भी काफी बेहतर आ रहे हैं नेट प्रॉफिट भी काफी अच्छा आ रहा है 243 का इसका सेल्स का टॉनवर था पहले 279 का था और इसका अगर आप नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 61.24 का नेट प्रॉफिट और पहले 48.33 का था तो प्रॉफिट भी काफी अच्छे आ रहे हैं आप इसली देख सकते हैं कौन सी कंपनी में कितना डिविडन मिल रहा है इस इसली एनसी के उपर तो यह आप देख सकते हैं मैंने एनसी की वेबसाइट को लिए इसके अंदर भी आप देख सकते हैं 77.50 पर शेर का डिविडन है और 18 सेप्टेंबर एक्स डेट है 21 सप्टेंबर से 28 सप्टेंबर के बीच बुक क्लोजिंग डेट हैं तो यही चीज आपको ध्यान में रखनी हैं ताकि आपको लॉंग टब में लॉस ना हो अच्छी कंपनीज में प्रॉफिट ही हो तो आज इसी के बारे में बताना था अगर किसी के पास स्टॉक है तो आप 28 सारीक तक होल्ड करिएगा क्योंकि बुक क्लोजिंग डेट 28 सारीक है उसके आप